नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 19 सितंबर 2022 की हिमाचल प्रदेश की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं, टूरिज्म मिनिस्टर कॉन्फ्रेंस, केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी बोले बजट से पहले लागू होगी राष्ट्रीय पर्यटन नीति। तो केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी ने कहा कि बजट सत्र से पहले देश भर में राष्ट्रीय पर्यटन नीति लागू होगी। इस नीति के तहत विकास भी और विरासत भी तर्ज पर जो है देश में पर्यटन क्षेत्रों का जो है विकास किया जाएगा। हिमाचल छात्राओं के आपत्तिजनक वीडियो बनाकर वायरल करने के मामले में छात्रा का जो है साथी रोहड़ू से जो है गिरफ्तार, तस्वीरें आप देख सकते हैं। छात्राओं के आपत्तिजनक एमएमएस मामले में जो है शामिल शिमला के रोहड़ू के रहने वाले युवक को गिरफ्तार किया गया है। शिमला पुलिस ने आरोपी युवक को रोहड़ू से पकड़ा और पंजाब पुलिस के हवाले जो है कर दिया। कल्चरल विलेज सदगुरु जग्गी वासुदेव बोले, हर राज्य की राजधानी में बसाने होंगे सांस्कृतिक गांव। तो आध्यात्मिक गुरु सदगुरु जग्गी वासुदेव ने हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में राज्यों के पर्यटन मंत्रियों के राष्ट्रीय सम्मेलन में सत्र को संबोधित करते हुए कही। उन्होंने कहा कि ये गांव अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों से 50 किलोमीटर के दायरे में बसाए जाने चाहिए। हिमाचल कांग्रेस शिमला में जुटेंगे हिमाचल कांग्रेस के वरिष्ठ नेता ए आर ओ शमीमा लेंगी बैठक। एचपी पॉलिटिक्स सरकाघाट में सीएम जयराम बोले, वीरभद्र सिंह मॉडल में 10 लाख युवा जो है बेरोजगार, सत्तर हजार करोड़ का कर्ज। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने पूर्व सीएम और उनके परिवार पर भी निशाना साधा। कहा कि उनके परिवार के लोग बेरोजगारी की बात करते हैं, रोजगार यात्रा शुरू करते हैं। ज्ञान होना चाहिए कि उन्हीं के परिवार के मुख्यमंत्री का राज छह बार रहा है। बीजेपी महिला सम्मेलन, बबीता फोगाट बोली, हिमाचल के चुनावी दंगल में भी बाजी मारेगी हिमाचल भाजपा। तो जानी मानी रेसलर और भाजपा नेता बबीता फोगाट ने जो है कांग्रेस पर तीखी टिप्पणी करते हुए कहा कि वर्ष 2014 से पहले देश राम भरोसे चल रहा था। महिलाओं के सम्मान में चलाई जा रही योजनाएं प्रधानमंत्री मोदी की दूरदर्शी सोच थी। एचपी शिवा प्रोजेक्ट शिवालिक की पहाड़ियों की बंजर भूमि पर आएगी बागवानी की बहार। तो एचपी शिवा परियोजना के तहत क्षेत्र की जो है सतारह पंचायतों की 233 हेक्टेयर भूमि को लगभग 500 करोड़ खर्च कर उपजाऊ भूमि के रूप में परिवर्तित जो है किया जाएगा। डॉक्टर कमलजीत हिमाचल दंत चिकित्सक संघ के अध्यक्ष बने।
टिकट के लिए जो है अपनी डफली अपना राग स्क्रीनिंग कमेटी सदस्य के समक्ष समर्थकों की भीड़ लेकर पहुँचे चाहवान। तस्वीरें आप देख सकते हैं। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सचिव व हिमाचल प्रदेश कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी के सदस्य राजस्थान से विधायक धीरज गुर्जर ने रविवार को जो है घालूवाल रेस्ट हाउस में ऊना, हमीरपुर व बिलासपुर से कांग्रेस टिकट के चाहवानों की नब्ज टटोली। वहीं स्क्रीनिंग कमेटी के सदस्य धीरज गुर्जर के समक्ष कांग्रेस टिकट के चाहवानों ने समर्थकों की भीड़ जुटाकर शक्ति प्रदर्शन कर अपने अपने दावे प्रस्तुत किए। साढ़े सोलह लाख घरों को जो है मुफ्त पानी प्रदेश में जल जीवन मिशन पर केंद्र से मिले एक हज़ार अट्ठाईस दशमलव तरतालीस करोड़। तो प्रदेश सरकार जो है सोलह लाख इक्यावन हज़ार घरों को फ्री पेयजल उपलब्ध करवा रही है। राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में लगभग सतारह लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ अठारह जो है घर हैं। इससे जो है ग्रामीण क्षेत्र की लगभग सत्तर लाख आबादी प्रतिमाह लाभान्वित जो है हो रही है। नया पे स्केल दिया तो जाएँगे कोर्ट। तो प्रदेश में जिला परिषद कैडर के तहत काम कर रहे करीब पैंतालीस सौ कर्मचारियों ने सरकार को चेताया है, अगर अन्य कर्मचारियों को 2022 का नया पे स्केल दिया गया तो ये कर्मचारी फिर कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएँगे। इतना ही नहीं, प्रदेश में दोबारा से जिला परिषद कर्मचारियों की हड़ताल शुरू हो जाएगी और चुनावों में भी सरकार को इसका परिणाम जो है भुगतना पड़ सकता है। आउटसोर्स पॉलिसी लाए सरकार, तब बदलेगा रिवाज। तो हिमाचल प्रदेश आउटसोर्स कर्मचारी महासंघ ने जो है सरकार से मांग उठाई है कि सरकार जो है आउटसोर्स कर्मचारियों के जी के लिए जो है जल्द नीति लेकर आए। आउटसोर्स कर्मचारी प्रदेश में रिवाज बदलने में सरकार की पूरी सहायता करेगा। हिमाचल प्रदेश आउटसोर्स कर्मचारी महासंघ के प्रदेशाध्यक्ष शैलेंद्र शर्मा का कहना है कि महासंघ को सरकार पर जो है पूरा विश्वास है कि वह अपने कहे अनुसार हिमाचल प्रदेश में कार्यरत सभी आउटसोर्स कर्मचारियों की नौकरी तथा भविष्य की रक्षा करते हुए इसी कार्यकाल में एक स्थायी नीति जो है लाएगी। विश्वविद्यालय में भाई भतीजावाद से भर्तियाँ। तो प्रदेश सरकार उच्च शिक्षण संस्थानों में शिक्षकों की नियुक्तियाँ भाई भतीजावाद से जो है कर रही हैं। उच्च शिक्षण संस्थानों में एक विशेष विचारधारा के लोगों का फर्जीवाड़ा कर नियुक्तियाँ की जा रही हैं। नियम से परे पदोन्नति सूची जारी की तो घेराव। तो हिमाचल राजकीय अध्यापक संघ के प्रदेशाध्यक्ष नरेश महाजन ने कहा कि शिक्षा विभाग किसी व्यक्ति विशेष को प्रधानाचार्य पद पर पदोन्नत करने के लिए भर्ती एवं पदोन्नति नियम को ही बदलने की कोशिश करने जा रहा है, ताकि मुख्य अध्यापक से पदोन्नत होकर बनने वाले प्रधानाचार्य के पदों पर डाका मारकर इन पदों को प्रवक्ताओं से पदोन्नत होकर बनने वाले प्रधानाचार्यों की सूची में बदला जा सके और किसी व्यक्ति विशेष को लाभ हो सके। ब्यास नदी में नहाने उतरा युवक अचानक हो गया दर्दनाक हादसा। तो सजानपुर से न्यूज़ की रविवार को ब्यास नदी में नहाते समय एक युवक पानी के तेज बहाव में बह जाने का मामला सामने आया है। युवक की पहचान नहीं हो पाई है, लेकिन प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार उसकी आयु 30 से 35 वर्ष के बीच बताई जा रही है।
कांगड़ा में 20 सितंबर से लगेगा रोजगार मेला। तो भाजपा के नेता मनीष शर्मा ने बताया कि बेरोज वह बेरोजगारों को रोजगार देने के लिए कांगड़ा विधानसभा में जो है रोजगार मेला लगाएँगे। यह मेला 20 सितंबर से 5 अक्टूबर तक चलेगा। कुल्लू लग घाटी में जीप से टकराई बाइक, एक की मौके पर जो है मौत। तस्वीरें आप देख सकते हैं, आनी से जो है न्यूज़ है। आनी के खनाग में पर्यटकों से भरा वाहन सड़क पर पलटा, दस घायल। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो कुल्लू से आनी की ओर पर्यटकों को लेकर आ रही एक टेंपो ट्रैवलर वाहन खनाग के समीप सड़क में ही पलटकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इस हादसे में वाहन सवार दस लोगों को चोटें आई है, जिन्हें स्थानीय लोगों की मदद से प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खनाग लाया गया, जबकि गंभीर रूप से घायल ट्रैवलर चालक को निजी वाहन में सिविल अस्पताल आनी ले जाया गया है। किन्नौर में जेसीबी लोडर खाई में गिरा, सोलन में टकराए दो वाहन, एक की मौत, तीन घायल। तीन घंटे बाद निकाला जा सके सका लोडर के नीचे दबा मृतक व्यक्ति, पुलिस कर रही मामले की जो है जाँच। तो दोस्तों ये थी आज की जो है टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।